जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों बारह बज के अड़तीस मिनट हो गई है और मार्केट ने सारे लोस तोड़े हैं। अब इधर क्या करना चाहिए ये सोचना बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि मार्केट सुबह तो बहुत अच्छी तेज़ी दिखाया था, 350 का हाई बनाया और 400 का हाई बनाया था बैंक निफ्टी में, बट अभी इसने सारे लोस तोड़े हैं जो हमारे 31 अगस्त के थे। तो देखते हैं अब आगे क्या करना चाहिए। तो पहले तो मैं चार्ट देख लेता हूँ, यहाँ पे क्या दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए हमने एक नया लो बनाया है, एक सेकेंड, हमने अगस्त मंथ का लो ब्रीच किया है। अगस्त मंथ का जो लो था उसको हमने ब्रीच किया है और अच्छा खासा ब्रीच किया है, क्योंकि नाइनटीन टू ट्वेंटी थ्री था और अभी हमने बना दिया एक सौ तिरासी, वन एटी थ्री, तो ब्रीच हो गया है। अब सिंपल लॉजिक एक ही बनता है कि it should, it should close above 224, otherwise हम फर्दर फॉल के लिए खेल सकते हैं सौ डेढ़ सौ पॉइंट और। नाइनटीन टू ट्वेंटी थ्री के ऊपर आज क्लोज आनी चाहिए, तभी जाके हम सेफ है। तो टाइम काफ़ी है अभी, क्योंकि ये सब कुछ अभी हुआ, पहला पॉइंट। अदरवाइज ये एक बार अपने आप को अट्ठारह नौ सौ की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा, ये याद रखिएगा। या फिर आज एक हैमर टाइप की कैंडल बननी चाहिए, क्योंकि इसके बाद अगर ये फॉलो अप कैंडल बन रही है, this is not good for bulls, पहला पॉइंट। चलिए अब बैंक निफ्टी भी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी ये ऑलरेडी हाईली ओवरबोट था, लेकिन इसमें भी अच्छी गिरावट आई है, मगर इसका अभी तक 43,029 का लो है, पिछला टूट गया क्या देख लेते हैं। यहाँ तो 46 दिखा रहा है, अभी तक शायद टूटा नहीं है, इसका लो नहीं टूटा है, देख लेता हूँ मैं। 43,029 मंडे का लो था, आज अभी तक 46 का लो है, तो ठीक है, ये अभी भी अपने लो को सस्टेन कर रहा है। टूट भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, याद रखिएगा। बस क्लोजिंग जो होनी चाहिए वो एक पॉइंट भी पॉजिटिव होनी चाहिए, जो, जो टूटने का लेवल है। अब देखिए इसमें एक ही चीज़ है, 43,029 के नीचे क्लोज नहीं आनी चाहिए। निफ्टी में उन्नीस दो सौ तेईस के नीचे, उन्नीस दो सौ बाईस के नीचे क्लोज नहीं आनी चाहिए स्पॉट में, और बैंक निफ्टी में 43,025 के नीचे। ये दो, दो लेवल को याद रखो। अगर इनके नीचे आती है तो एक दिन कल का और गिरावट हो सकती है, क्योंकि कल मंथली एक्सपायरी है, बस। बाकी गिरावट है नहीं। यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो किसी का भी बियर्स का फेवर में नहीं है।
यहाँ गिरावट की जगह सौ डेढ़ सौ पॉइंट है निफ्टी में, या दो सौ हाईएस्ट, और बढ़ने की जगह आठ सौ से हज़ार पॉइंट है। क्यों है ये भी समझ लीजिए। विक्स आज नो डाउट थोड़ा सा बढ़ा है, लेकिन अभी भी बारह के नीचे है, नॉट ठीक है, लेकिन आज इसने सिग्नल दिया कि एक गिरावट आई है, ठीक है, साढ़े सात आठ परसेंट बढ़ा है, नो डाउट। तो फियर तो आया आज बाजार में, फियर आया है, लेकिन आप इधर देखो निफ्टी का पीसीआर जो है ऑलरेडी कल एक्सपायरी है, पॉइंट सिक्सटी सेवन आ गया, हाईली ओवरसोल्ड बोलते हैं इसको। पॉइंट सिक्सटी टू पे तो समझ लीजिए एकदम दबा के बटन दबाना चाहिए बाद में, पॉइंट सिक्सटी टू आ जाता, पॉइंट सिक्सटी सेवन है थोड़ा सा जगह सौ पचास पॉइंट का, ये भी पॉइंट फिफ्टी वन का फिफ्टी एट ये ऊपर आया पीसीआर, यानी कि समवेयर कहीं ना कहीं बुल्स ऑपरेटर्स कहीं ना कहीं बाई कर रहे हैं। इसका पीसीआर जब ऊपर लाया जाता है तो ये तरीका यही होता है कि कहीं ना कहीं उनकी बाइंग हुई है। तो अब इसने तोड़ा है, इसने भी लो तोड़ दिया, उसने भी लो तोड़ दिया। अब हमको एक ही चीज़ ध्यान रखना है, एंड ऑफ द डे देखना है। एक सेकेंड, दोनों ने लो तोड़ दिया, अभी तक लो तोड़ा नहीं था। ये दोनों लेवल आप लिख लो, उन्नीस दो सौ बाईस। अगर इन दोनों के ऊपर क्लोज होता है तो तेजी जोरदार आ सकती है, उसको बताता हूँ क्यों। जब भी लो नया बनता है तो उसके बाद क्या देखना चाहिए, प्रीवियस लो के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए, प्रीवियस लो के नीचे। प्रीवियस लो क्या है हमारा, निफ्टी में है उन्नीस दो सौ बाईस और बैंक निफ्टी में है forty three zero twenty twenty five. अब अगर इन दोनों के ऊपर क्लोज करने में कामयाब हो गया तो कल एक बड़ा तेजी वाला दिन हो सकता है, याद रखिएगा। और इनके नीचे क्लोज करता तो एक बार काट लीजिए, हम फिर से बाइंग करेंगे लेकिन सेल नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे ये आपको मैं परसों दिखा दूंगा उसका रीजन। लेकिन अगर इन दोनों के ऊपर आज ही क्लोज हो गया तो कल एक तेजी वाली एक्सपायरी होगी। जय जिनेंद्र।